Hello guys, welcome to my channel Kaur Studio. Guys, आज के अपने इस वीडियो में हम Tally Prime में मल्टी Currency के बारे में जानेंगे। Multi Currency का मतलब है कि अगर आप किसी अदर Currency में, जैसे कि Dollar, पाउंड, यूरो, किसी भी Foreign currency में अगर आप परचेज करते हैं या सेल करते हैं तो उसकी एंट्री आप Tally Prime में कैसे करेंगे, यही अपने आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप यहाँ पर क्रिएट पर आओगे, यहाँ पर आपको Currency क्रिएट करनी है। तो हम यहाँ पर Currency पर आते हैं। अभी हमें यहाँ पर ये दिखा रहा है कि रुपीस की जो Currency है वो बाय डिफॉल्ट Tally Prime में बनी हुई है। तो अगर आप उसे ऑल्टर करना चाहते हो तो आप उसे ऑल्टर कर सकते हो। अगर आपको नई Currency बनानी है तो आप यहाँ पर क्रिएट न्यू पर आओगे। तो अभी हम क्रिएट न्यू पर क्लिक करते हैं। अब आपको यहाँ पर जो भी Currency बनानी है, लाइक पाउंड बनाना है, यूरो बनाना है, Dollar बनाना है, उसका सिंबल आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो जैसे अभी हम यहाँ पर Dollar का सिंबल एंटर करते हैं, शिफ्ट के साथ आप प्रेस करेंगे फोर, तो Dollar का सिंबल आ जाएगा। ऐसे ही अगर आपको यहाँ पर पाउंड का सिंबल एंटर करना है तो आप कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करोगे, फिर आप नंबर की पैड से प्रेस करोगे जीरो वन सिक्स थ्री, तो इस तरीके से ये पाउंड का सिंबल बन जाएगा। ऐसे ही अगर आपको अब यूरो का सिंबल यहाँ पर अगर एंटर करना है तो आप कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करोगे, फिर आप नंबर की पैड से प्रेस करोगे जीरो वन टू एट, तो इस तरीके से यूरो का सिंबल लग जाएगा। तो किस Currency के लिए आपको कीबोर्ड से कौन सा नंबर प्रेस करना है, इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो। तो फिलहाल अभी हम यहाँ पर Dollar का सिंबल एंटर कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर देंगे formal name that is dollar. इसके बाद अब आप एंटर की प्रेस करते जाएंगे और इसको एक्सेप्ट कर लोगे। और इसी तरीके से हम एक और Currency यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं, पाउंड। तो इसके लिए आप कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करके रखोगे और नंबर कीपैड से आप प्रेस करोगे जीरो वन सिक्स थ्री, तो ये पाउंड का सिंबल लग जाएगा। फिर फॉर्मल नेम में यहाँ पर एंटर कर देंगे पाउंड और इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से जितनी भी करेंसीज आप बनाना चाहते हो आप बना सकते हो। इस विंडो से बाहर आ जाते हैं। इसके बाद जैसे ही आप Currency क्रिएट कर लेते हो तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है रेट्स ऑफ एक्सचेंज। पहले ये ऑप्शन नहीं आ रहा था, लेकिन जैसे ही आप Currency क्रिएट कर लोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा रेट्स ऑफ एक्सचेंज। इस पर आते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो करेंसीज हमने क्रिएट की है Dollar और पाउंड, वो यहाँ पर आ गई है। और अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि इन करेंसीज का अभी जो रेट चल रहा है वो आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड रेट में एंटर करना है। और यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपकी बेस Currency रुपीज है तो रुपीज के अकॉर्डिंग जो Dollar का रेट चल रहा है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। और अगर फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी बेस Currency धीरम है तो धीरम के हिसाब से जो भी Dollar का रेट होगा वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। यानी जो भी आपकी बेस Currency होगी उसके हिसाब से जो भी उस टाइम Dollar का रेट चल रहा होगा वो आपको यहाँ पर एंटर करना है।
तो अभी इंडियन रुपीस के हिसाब से जो डॉलर का रेट है वो है 83.22। तो हम डॉलर का यहाँ पर स्टैंडर्ड रेट एंटर कर देंगे 83.22। इसके बाद है सेलिंग रेट कि जब आप सेल करोगे तो आप किस रेट पर सेल करोगे। तो अगर आप कोई रेट यहाँ पर स्पेसिफाई करना चाहते हो तो वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो। तो अभी हम यहाँ पर सपोज एंटर कर लेते हैं 90। हमने यहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया है कि जब हम सेल करेंगे तो हम 90 डॉलर में सेल करेंगे। और ऐसे ही फिर यहाँ पर है बाइंग रेट, यानी कि जब आप परचेज करोगे तो आप किस रेट पर परचेज करोगे, तो वो रेट भी आप यहाँ पर स्पेसिफाई कर सकते हो। तो बाइंग रेट में हम यहाँ पर एंटर करते हैं कि डॉलर का जो करंट रेट है 83.22, उसी रेट पर ही हम परचेज करेंगे। तो हमने यहाँ पर दिया 83.22। इसी तरीके से अब पाउंड का जो करंट रेट चल रहा है वो आप यहाँ पर एंटर करोगे स्टैंडर्ड रेट में। तो आप देख सकते हो कि अभी जो पाउंड का रेट है वो है 100.77। तो हम यहाँ पर एंटर करते हैं 100.77। और अभी हम यहाँ पर जो है इसका सेलिंग और बाइंग रेट एंटर नहीं कर रहे हैं। आप चाहो तो इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है स्टैंडर्ड रेट एंटर करने के बाद इसे एक्सेप्ट कर लोगे। इसके बाद अब हम जो है एक लेजर क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पर जो है पार्टी का नेम एंटर कर लेते हैं। यहाँ पर हम एंटर करते हैं सन्ड्री क्रेडिटर्स। इसके बाद आपकी पार्टी किस स्टेट की है, सपोज हम यहाँ पर एंटर करते हैं नॉर्थ कैरोलिना। जैसे हमने यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट किया, कंट्री यहाँ पर ऑटोफिल हो गई और अब इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद अब देखते हैं कि Multi Currency में आप वाउचर कैसे क्रिएट करोगे। तो आप यहाँ पर वाउचर्स पर आओगे। तो अभी हम यहाँ पर जो है परचेज वाउचर क्रिएट करेंगे और देखेंगे कि कैसे आप डॉलर में परचेज कर सकते हो। तो यहाँ पर वाउचर्स पर आते हैं, परचेज वाउचर आप ओपन कर लेंगे F9 की प्रेस करके। तो सबसे पहले यहाँ पर इनवॉइस नंबर एंटर कर लेते हैं। इसके बाद पार्टी नेम एंटर करेंगे जिस पार्टी से परचेज कर रहे हैं, एंटर की प्रेस करते जाएंगे। परचेज लेजर में परचेज, फिर आप यहाँ पर वो आइटम सेलेक्ट करोगे जो आप आइटम परचेज कर रहे हो। जैसे हम यहाँ पर लैपटॉप परचेज कर रहे हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं लैपटॉप, क्वांटिटी एंटर करते हैं, सपोज हम 5 क्वांटिटी परचेज कर रहे हैं। इसके बाद अब रेट एंटर करेंगे। अब सपोज हम यहाँ पर रेट एंटर करते हैं $400। अब हमने यहाँ पर जो है लैपटॉप के 5 पीस $400 पर परचेज कर रहे हैं। एंटर की प्रेस करते हैं। जैसे ही आप एंटर की प्रेस करोगे आप देखोगे अमाउंट जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर कैलकुलेट होकर आ गया है। एंटर की प्रेस करते हैं। एंटर करते ही यहाँ पर आपको फोरेक्स रेट दिखा रहा है, यानी कि जिस रेट पर आप परचेज कर रहे हो वो रेट आपको दिखा रहा है $400। फिर रेट ऑफ एक्सचेंज दिखा रहा है 83.22 और उसके बाद उसका रेट आपको रुपीज में यहाँ पर शो कर रहा है। एंटर की प्रेस करते हैं और आप यहाँ पर नीचे देखोगे यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि इंडियन रुपीस के हिसाब से जो 5 क्वांटिटी आप लैपटॉप की परचेज कर रहे हैं उसका जो अमाउंट है वो है एक लाख छियासठ हजार चार सौ चालीस रुपये।
अब हम इस वाउचर को एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप Tally Prime में Multi Currency में परचेज वाउचर क्रिएट कर सकते हो। और ऐसे ही अगर आपको सेल करनी है तो इसी तरीके से ही आप सेल वाउचर भी क्रिएट कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।